Welcome back, मैं हूं आपका दोस्त Vipan and today we going to start हमारे सेवन फेब के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। कोई भी आपको डाउट लगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। अगर पीडीएफ चाहिए तो svm tutors telegram पर आपको चैनल पर मिल जाएगी। ओके, अगर न्यू आए हो चैनल पर प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो ऐसा ही अच्छा कंटेंट हम रेगुलरली आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाते रहें। सो करते हैं यहाँ पर स्टार्ट भाई। संतोष ट्रॉफी न्यूज़ में थी। सो किसने जीत लिया? कर्नाटका ने मेघालय को हराकर इसको जीत लिया। और कौन सी स्पोर्ट से रिलेट करती है भाई? फुटबॉल से। सो इंपॉर्टेंट है, संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से रिलेट करती है। कर्नाटका ने हराया मेघालय को और इसको जीत लिया। फाइनल कहाँ पर हुआ था? जो एक इंटरनेशनल स्टेडियम है किंग फाइद, ठीक है जी, ये फाइनल हुआ था सऊदी अरेबिया की कैपिटल रियाद में। सो जी ध्यान में रखियो, सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है भाई। तो चलते हैं नेक्स्ट। अब general insurance corporation of India है, उनके द्वारा पार्टनर किया गया था किसके साथ, कौन सी आईआईटी के साथ, जो कि यूरिन बेस्ड जो ट्यूबरक्लोसिस डायग्नोसिस को स्क्रीनिंग के लिए काम करेंगे उसके अंडर। सो बताओ कौन सी आईआईटी है वो? आईआईटी मद्रास के साथ अभी हाल ही में टाई अप हुआ था, जो कि अपना हमारे जो ट्यूबरक्लोसिस को डायग्नोज करने के लिए यूरिन बेस्ड एक टेस्ट को डेवलप करेंगे। समझे भाई? अब देखो आईआईटी जो मद्रास पहले भी न्यूज़ में था, क्योंकि इनके द्वारा एग्रीमेंट किया गया था इंडस्ट्री एंड एकेडमी के साथ, जो डायना जो डेनमार्क के साथ, मेनली जो हमारी एनर्जी ट्रांजिशन ट्रांजिशन को लेकर लो कार्बन हमारी फ्यूचर में जो आपको पता है कार्बन की एमिशन कम करने के लिए हम काम कर रहे हैं, सो उसके बारे में यहाँ पर दोनों के बीच में एग्रीमेंट हुआ। ओके, सो अब देख लेते हैं हम आईआईटी के बारे में, जो मद्रास के बारे में जानने से पहले कुछ जो ट्यूबरक्लोसिस के बारे में कुछ important fact. Government of India के द्वारा एक कैंपेन स्टार्ट हुआ था जो कि हमारे टीबी को ख़त्म करने के लिए। उसका नेम बताओ, निक्षय मित्रा। इसका नेम क्या है? निक्षय मित्रा कैंपेन लॉन्च हुआ था, ठीक है जी। सो इसका टारगेट कितना है हमारा? बाय दी 2025 तक इसको कम्प्लीटली ख़त्म करना फ्रॉम द इंडिया. जो ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए थे कौन भाई? दीपा मलिक जी। सो जो हमारे पैरा एथलेटिक प्लेयर रह चुके हैं, ठीक है। Then inventor of the TB vaccine कौन थे हमारे? ये थे एल्बर्ट कैलमिटी, देन साथ में कैमिली गुरिन। और अगर देखें name of the TB vaccine, उसका नेम क्या है? बीसीजी। सो फुल फॉर्म देख लीजिए, बेसिलस कैलमिटी गुरिन। अगर आपको नेम पता है इन्वेंटर का, देन इसको आप टिक लगा सकते हो। ओके, सो चलते हैं नेक्स्ट। अब आईआईटी मद्रास के बारे में कुछ फैक्ट दे लेते हैं। इनके द्वारा बर्टन क्यू एस रीइमेजिन जो एजुकेशन अवार्ड दिया गया था 2022 का, उसको जीत लिया गया था। और साथ ही में तुतुर हाइपरलूप के साथ उनके साथ टाई अप हुआ था, साथ में टाटा स्टील के साथ, मेनली जो हाइपरलूप टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए। जो हाइपरलूप टेक्नोलॉजी है कौन सी हमारी टेक्नोलॉजी पर काम करती है भाई? मैगलेव एंड मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी पर, समझे बात। देन जो हमारा फर्स्ट है जो जे centre for the Atal ranking आई थी, ठीक है, of the institution on the innovation achievement 2021 की, उसमें रहा था टॉप पर, जो कि हमारी सभी इंस्टीट्यूट हैं जिसमें हम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड होते हैं उनकी कैटेगरी में। देन होमोसेप नाम का इनके द्वारा रोबोट इन्वेंट किया गया था, जो मेनली सेप्टिक टैंक को क्लीन करने के लिए, वहाँ पर ह्यूमन की नीड नहीं पड़ेगी। देन सदूजा वन, ये क्या है, ओशियन वेव एनर्जी कन्वर्टर है, जो ओशियन वेव से इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए काम करेगा भाई, इनके द्वारा डेवलप हुआ था। पूछ सकते हैं सदूजा वन क्या है। देन ब्रह्म बार ओस, ये हमारा भारत ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो कि Android Android based operating system है, जो कि डेवलप किया गया था बाय दी आईआईटी मद्रास के द्वारा। ओके, सो चलते हैं नेक्स्ट। अब फॉर्मर चीफ जस्टिस रह चुके हैं इंडिया के, हाल ही में उनकी डेथ हुई, उनका नेम बताइए। ए एम अहमदी, देन साथ में सत्यब्रता मुखर्जी, चंद्रशेखर दास गुप्ता। सो इसका राइट आंसर हमारा क्या है, ए एम अहमदी। सो सभी हमारे इंपॉर्टेंट है भाई, अभी हाल ही में इनके सभी की डेथ हो चुकी है, सो उनको हम रीड कर लेते हैं। ए एम अहमदी जो कि चीफ जस्टिस रह चुके हैं 1994 से लेकर ninety seven, ninety, ninety seven तक। ये थर्ड हमारे मुस्लिम भी मुस्लिम थे जो कि सी जी आई थे, ठीक है जी, थर्ड मुस्लिम जिन्होंने सी जी आई की तरह सर्व किया। देन चंद्रशेखर जो दास गुप्ता जी हैं, ये हमारे फॉर्मल डिप्लोमेट थे, पद्म भूषण अवॉर्डी थे फ्रॉम दी वेस्ट बंगाल, इनकी भी हाल ही में डेथ हुई। देन सत्यव्रता मुखर्जी जो कि जिनको जालू बाबू के नाम से जानते थे, जूनियर मिनिस्टर एंड प्रेसिडेंट रह चुके हैं, president of the West Bengal की, जो उनकी यूनिट थी भारतीय जनता पार्टी की। सो इंपॉर्टेंट अभी नेम ध्यान में रखिए उनके, मेनली तो हमारे जो फर्स्ट वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अब कुछ और ऑबिचुरीज पहले हुई थी जो गुजरात के फर्स्ट वुमेन चीफ सेक्रेटरी थे जो कि 2007 में बने थे। सो उनकी हाल ही में डेथ हुई थी, उनका नेम बताइए, उनका नाम है Manjula Subramaniam. Then shortest serving जो हमारे twenty two, twenty second number के सी जी आई थे, जिन्होंने ओनली सेवेंटी डे सर्व किया था एज अ सी जी आई, उनका नेम बताइए भाई, उनका नेम था K N Singh. Then first Indian boxer जिनके द्वारा मेडल जीता गया था बहुत एशियन एंड कॉमनवेल्थ गेम्स में, उनका नेम बताइए, Birju Shah. Then father of the laparoscopic surgery, इनका नेम बताइए, जी हमारे कौन है, तिमल्टन उदबादिया जी। सो सभी इंपॉर्टेंट है भाई, जहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है, कभी भी यहाँ से क्वेश्चन आएगा, क्योंकि जो फर्स्ट होते हैं कोई उनकी फील्ड में अच्छा काम होता है देन उनको याद रखने की ज़रूरत पड़ती है। वैसे तो हमारे आसपास बहुत से रोज़ की रोज़ हमारे पास वे होते रहते हैं भाई, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होते। सो अगर देखें हम पद्म विभूषण अवॉर्डीज जो अभी हाल ही में इनकी डेथ हुई थी, मरण उपरांत उनको ये 2023 में ये अवार्ड मिले। कौन कौन से थे? मुलायम सिंह यादव, जो उनके द्वारा जो यूपी से बिलोंग करते हैं, यूपी के पहले सीएम रह चुके थे भाई, समाजवादी पार्टी के फाउंडर माने जाते हैं। देन उसके बाद में देखें तो जो हमारे डेविड महालनोबिस, जिनको हम फादर ऑफ ओआरएस मानते हैं, ठीक है, जो जो वेस्ट बंगाल से रिलेट करते थे, उनकी डेथ हो चुकी थी। देन उसके बाद में जो बालकृष्ण दोषी जी, बालकृष्ण दोषी जी, जो कि हमारे पद्म विभूषण अवार्डी हैं, साथ ही में गुजरात से बिलोंग करते थे, आर्किटेक्चर की फील्ड से बिलोंग करते थे। ठीक है जी, सो चलते हैं next. Indian first government mother milk bank जिनके द्वारा इस्टेब्लिश किया जाएगा। सो कौन सी हमारी स्टेट की गवर्नमेंट है जिनके द्वारा मदर मिल्क बैंक को एस्टेब्लिश किया जाएगा? कौन सी है भाई? उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, गुजरात, आंध्र प्रदेश। सो इसका राइट आंसर हमारा क्या है? इसमें से कोई नहीं है। सो सॉरी, यहाँ पर क्वेश्चन गलत डल गया, मीन्स के ऑप्शन गलत डल गई। यहाँ पर उत्तराखंड आएगा। ठीक है, उत्तराखंड की हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा भी हाल ही में बताया गया भी फर्स्ट ऐसा वो मदर मिल्क बैंक को यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे, इस्टेब्लिश करेंगे। जो भी हमारे बच्चे ऑर्फन हो जाते हैं जल्दी भी पहले ही, सो उनको ये यहाँ पर मिल्क प्रोवाइड किया जाएगा, मदर मिल्क। सो अब देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में, उत्तराखंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। सो हमारी साउथ जो नॉर्थ इंडिया की स्टेट है जो कि बाउंड्री शेयर करेगी विद हिमाचल प्रदेश, हरियाणा एंड साथ ही में यूपी के साथ, और international boundary with the China and साथ ही में नेपाल के साथ। ओके, अभी हाल ही में दस्तिक जो एक एक्सरसाइज हुई थी दस्तिक किनके बीच में? इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में, कहाँ पर? इन दी उत्तराखंड। और प्रीवियस ईयर भी हुई थी एक युद्ध अभ्यास नाम से, जो कि यूएसए के साथ हमने कंडक्ट की थी युद्ध अभ्यास। सो अभी ध्यान में रखें इन बातों को। नेक्स्ट चलते हैं कुछ और फैक्ट, जैसे कि फाउंड हुआ था 9 नवंबर 2000 में अलग हुआ था फ्रॉम द यूपी। गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह जी। Then Pushkar Singh Dhami क्या है? CM. Capital Dehradun and the Gairsain, जो देहरादून है विंटर, गैरसैंण एक कौन सी है? Summer capital. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कहाँ पर है? देहरादून में। पंत एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि इंडिया की फर्स्ट यूनिवर्सिटी है एग्रीकल्चर, सो वो कहाँ पर है? वो भी उत्तराखंड में। Then Char Dham, Yamunotri, Gangotri, Kedarnath, Badrinath. Then largest open air ferny कहाँ पर इनॉग्रेट हुई थी? रानीखेत में, उत्तराखंड में। Then best adventure tourism destination कौन सी बनी थी यहाँ पर? उत्तराखंड, हरिद्वार। Then Badri काउ, जो कि जिनको जिसको हम पहाड़ी काउ के नाम से जानते हैं, इसकी जेनेटिक मॉडिफिकेशन के लिए काम करने को लेकर यहाँ पर बताया गया था। बद्री काउ का नेम कहाँ से पड़ा? बद्रीनाथ से। देन देवस्थल जो कि एक हिल है, कहाँ पर? उत्तराखंड में, वहाँ पर फर्स्ट लिक्विड मिरर टेलीस्कोप को लगाया गया था, जो कि लार्जेस्ट है इन दी एशिया। नेक्स्ट यहाँ पर ड्रग फ्री हो जाएगा बाय the by the 2025 तक। And first prize in the tableau जो डिस्प्ले किए गए थे in the Republic Day parade में 26 जनवरी को, वहाँ पर इनका जो उत्तराखंड का टेब्लू था फर्स्ट नंबर पर रहा था, जो कि जहाँ पर देखिए मानसखंड को दर्शाता हुआ ये हमारा टैबू था। देन इंडिया जो इंडिया का first observatory to monitor the space activity कहाँ पर? उत्तराखंड में लगा। देन <clears throat> संस्कृत ग्रामीण जो ग्राम को लेकर मीन कि ऐसे जहाँ पर विलेज को इंट्रोड्यूस किया जाएगा जो हमारे संस्कृत को प्रमोट करेंगे। ठीक है जी, जहाँ पर फर्स्ट ऐसी स्टेट बनी थी जो सभी अपने डिस्ट्रिक्ट में इसको लॉन्च करेगी। Then Jim Corbett national park जिसको हम रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से जानते हैं, Rajaji national park, valley of flower, Nanda Devi, Nanda Devi biosphere reserve भी है जहाँ पर। Then Gangotri national park, then Govind Pashu Vihar national park and sanctuary.
सो सभी मुझे लगता है भी आपको समझ में आए होंगे भाई। रिवाइज करते चलो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नहीं तो पीपीटी आपको मिल जाएगी। कल की आपको नहीं मिल पाई थी पीडीएफ, तो आज मैं इकट्ठे ही प्रोवाइड कर दूंगा आपको। देन थर्टीन्थ जो सेंचुरी के हिंदू टेम्पल डिस्कवर हुए कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में। जो यहाँ पर पुष्पागिरी, यहाँ पर केस्तरम है इन दी कदापा डिस्ट्रिक्ट में, आंध्र प्रदेश में, वहाँ पर डिस्कवर किया गया हमारे थर्टीन सेंचुरी के हिंदू टेम्पल्स को। सो मेनली हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, वहाँ पर डिस्कवरी करता है भाई। सो उसके अंडर इनको ये डिस्कवर किया। Mainly archaeological survey of India के बारे में जान लीजिए। फाउंड कब हुआ था? 1861 में। जो फाउंडर कौन थे इसके? अलेक्जेंडर कुनिंगम। और under the ministry of culture ये काम करेगा। और इंडिया में जो भी साइट्स हैं, हमारी हेरिटेज साइट्स हैं, कल्चरल साइट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए काम करता है और साथ में कुछ और न्यू ढूंढने की कोशिश करता है all over the India. So अगर रीड करना चाहो, जैसे कि देखो जो हमारा ये बता रहे हैं, जो किस्तास एक हमारी पहले वो थी डायनेस्टी थी, काकतीया डायनेस्टी के अंडर देखिए जी, ये मंदिर जो टेम्पल्स बनाए गए थे, जो कि मेनली जो हमारा पुष्पगिरी है ये रेफर करता है हरिहरा के क्षेत्र को, जो यहाँ पर शिवा के, विष्णु के सभी के टेम्पल पाए जाते थे, ठीक है। On the bank of Pennar river पर ये बसा हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर गोल्ड के डिपॉजिट अभी हाल ही में कहाँ पर पाए गए थे? Three district of three district of Orissa में। सो यहाँ पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा इसको डिस्कवर किया गया था। सो मेनली यहाँ पर देवगढ़, हमारे क्यूजर, देन साथ में मयूरभंज जो डिस्ट्रिक्ट है इन उड़ीसा, वहाँ पर डिस्कवर हुए थे। ओके, सो ध्यान में रखें उनको बातों को। और साथ ही में अगर देखें तो जम्मू एंड कश्मीर में क्या पाया गया था? हमारे लिथियम के रिजर्व्स। अब कुछ और देखो जो स्टेट्स अभी हाल ही में न्यूज़ में थी, जैसे बंदीकोट जो मैन होल क्लीनर किन के द्वारा यहाँ पर लॉन्च किया गया था, कौन सी स्टेट में? इन दी केरला, ठीक है जी। देन यहाँ पर बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन कौन सी बनी थी हमारी? जम्मू एंड कश्मीर, दो हज़ार अभी हाल ही में रिपोर्ट आई थी। देन एशिया का लार्जेस्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट कहाँ पर लगेगा? इन दी पंजाब में, in the Sangrur. Then north east का फर्स्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट कहाँ पर लगेगा? In the Assam. Then India का फर्स्ट एयर कूल्ड कंडेंसर कहाँ पर इनॉग्रेट हुआ था? इन दी झारखंड, जो कि हमारा एनटीपीसी यहाँ पर इसको बनाएगी। नेक्स्ट भाई, कैच दी रेन कैंपेन जो कि 2023 का भी हाल ही में लॉन्च हुआ, किनके द्वारा? द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। सो इन्होंने लॉन्च किया मेनली हमारे वाटर को कंजर्व करने के लिए क्या कर सकते हैं, कौन से स्टेप उठाएंगे। न्यू दिल्ली में इसको लॉन्च किया गया, ठीक है जी। सो आने वाले टाइम में जो भी हमारे इसको स्टेप को लेकर उन्होंने बातचीत की sustainability of the drinking water sources के बारे में, और उन्होंने बताया भी यहाँ पर हमारे पास फोर परसेंट जो वर्ल्ड के हमारे पर वाटर सोर्सेज हैं उनको कंजर्व करने के लिए, मैनेज करने के लिए, सो इंडिया को इसमें बहुत से चैलेंज फेस करने पड़ेंगे आने वाले टाइम में। सो हमें चाहिए भी जल्दी से इसको डेवलप करें।
देन स्वच्छ सुजल यहाँ पर शक्ति सम्मान जो कि 2023 के अभी हाल ही में अनाउंस हुए, जो कि हमारे वुमेन्स को यहाँ पर क्या करेंगे, ऑनर करने के लिए रूरल वुमेन्स की जो पार्टिसिपेशन है हमारे स्वच्छ भारत मिशन को कंप्लीट करने के लिए, दैट्स वाई ये अवार्ड दिए जाते हैं। आपको पता होगा इंटरनेशनल वुमेन डे हम 8 March को सेलिब्रेट करते हैं, सो उसको उसके दिन ये बताएंगे यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट भाई अब कुछ और वन लाइनर की फॉर्म में देख लेते हैं। जो सेवन्थ इंटरनेशनल धर्मा दामा कॉन्फ्रेंस हुई थी कहाँ पर, इन दी, जो कि हमारे प्रेसिडेंट ऑफ द्रौपदी मुर्मू के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था इसको, कहाँ पर कंडक्ट हुई थी, इन दी जो भोपाल मध्य प्रदेश में। एंड थीम क्या है इसकी, सो देखिए eastern humanism for the new era. Then fourth national youth parliament festival कहाँ पर हेल्ड हुआ था, न्यू दिल्ली में हेल्ड हुआ था। और आपसे पूछ लें नेशनल यूथ फेस्टिवल हमने कहाँ पर कंडक्ट किया था, इन दी हुबली धारवाड़ कर्नाटका में ऑन दी ट्वेल्थ जनवरी को। देन प्रेसिडेंट कलर अवार्ड किनको मिला था, कौन सी हमारी पुलिस को भाई, हरियाणा पुलिस को दिया गया था on the behalf of president of India हमारे अमित शाह जी जो कि हमारे होम मिनिस्टर हैं उन्होंने ये प्रोवाइड किया था। देन यहाँ पर freedom shield and warrior shield एक जॉइंट एक्सरसाइज है, सो जो कि 5 ईयर के बाद में कंडक्ट हो रही है, किन के बीच में, साउथ कोरिया यूएसए के बीच में, इंडिया यूएसए के बीच में, India China, India Australia. So इसका राइट आंसर हमारा क्या है, साउथ ऑफ कोरिया एंड यूएसए के बीच में इसको कंडक्ट किया जाएगा, ठीक है जी। सो जो 5 ईयर के बाद में इसको कंडक्ट कर रहे हैं, मेनली जो नॉर्थ कोरिया का, जो नॉर्थ कोरिया के साथ उनकी टेंशन है साउथ कोरिया की, उसको यहाँ पर बताते हुए कैसे भी हम इसको रिजॉल्व कर सकते हैं, थोड़ा सा बताना है उनको दिखाने के लिए से ये हम एक्सरसाइज कर रहे हैं। इसके पहले इन्होंने बताया भी फॉल ईगल नाम से इन्होंने की थी 2018 में, लेकिन उसके बाद में अब कर रहे हैं जी, जहाँ पर यूएसए ने बी वन, जहाँ पर आपने सुना होगा बी वन बॉम्बर्स, ये हमारे जो एरो इंडिया जो शो हुआ था इंडिया में बेंगलुरु में, वहाँ पर भी इन्होंने क्या किया था, इसको भेजा था, ठीक है जी। देन ये तो हुआ, सो ये एक्सरसाइज है दोनों कंट्रीज के बीच में हो रही है, साउथ कोरिया एंड यूएसए के बीच में। नेक्स्ट कुछ और एक्सरसाइज अभी हाल ही में न्यूज़ में थी, जैसे देखो एफई इंडेक्स जो एक मल्टी नेशनल एक्सरसाइज है जो कि कंडक्ट हुई थी इन दी इंडिया महाराष्ट्र में, जो कि इंडिया एंड साथ ही में अफ्रीकन कंट्रीज़ के बीच में कंडक्ट हुई थी। देन कोबरा वॉरियर जो एक्सरसाइज हुई थी इन दी यूके, जो कि इंडिया ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था एंड बहुत सी और कंट्रीज ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। देन एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग जिसका सेवन्थ हमारा एट्थ एडिशन था, जो कि यूएई में कंडक्ट हुई थी, इंडिया ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था, ओके जी। देन ये एयर जो हमारी एयर एक्सरसाइज थी ये भी और ये भी। देन कुछ और एक्सरसाइज देख सकते हो, जैसे कि हमारी वरुणा किसके बीच में कंडक्ट हुई थी, इंडिया एंड फ्रांस के बीच में, जो कि हमारी एक नेवी नेवी की एक्सरसाइज है। धर्मा गार्जियन जो कि हम जापान के साथ करते हैं। ओके जी, सो अभी हाल ही में जापान में ही कंडक्ट हुई थी। देन देखें तो हमारा वीर गार्जियन जो कि जापान के साथ कंडक्ट हुई थी, जिसका फर्स्ट एडिशन था। ओके जी, जनवरी मंथ में इसको कंडक्ट किया था इंडिया और जापान के बीच में। देन सेंजू मित्री, सेंजू मित्री जो भी हम, वो भी हम जापान के साथ करते हैं, वो भी अभी हाल ही में हो चुकी है। देन उसके बाद में देखें तो मालाबार एक्सरसाइज के बारे में बता रहे थे। मालाबार एक्सरसाइज जो कि 2023 का एडिशन होगा, कहाँ पर होगा? इन दी ऑस्ट्रेलिया में। सो ये इसको क्वाड कंट्रीज करती हैं। क्वाड कंट्रीज में कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं हमारी? Australia, India, USA and Japan. ये क्या है? कि नेवी एक्सरसाइज है, ये भी ध्यान में रखियो। तो नेक्स्ट चलते हैं भाई, women business and the law report 2023 की किनके द्वारा रिलीज की गई? सो बताइए, आईएमएफ के द्वारा, World Bank, ADB, none of these. ADB क्या है हमारा? एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पर है? In the Philippines, Manila, Manila Philippines में। नेक्स्ट यहाँ पर वर्ल्ड बैंक भाई, सो वर्ल्ड बैंक ने इसको, इसको रिलीज किया, ठीक है जी, इस रिपोर्ट को। मेनली यहाँ पर बता रहा है भाई यूएई जो टॉप पर रहा in the Middle East and North African countries में, यहाँ पर इंडिया की स्कोर किया 74.4। मेनली जो भी कंट्रीज अपना जो स्टेप उठा रही हैं वुमेन्स की डेवलपमेंट के लिए, उनको बिजनेस में प्रमोट करने के लिए, उनको ये टॉप पर ला रहे हैं। यहाँ पर बेल्जियम, कनाडा, डेनमार्क रहे टॉप इन दी ऑल जो हमारे इंडिकेटर्स हैं, जैसे कि mobility, work place, pay, marriage, parenthood, entrepreneurship, asset, pension, जो मेनली वुमेन्स को जो भी राइट मिलते हैं ना, उसके लेकर इन्होंने बातचीत की हुई है। यहाँ पर मेनली आपसे पूछ सकते हैं जी रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज हुई, नाइन्थ एडिशन था, वर्ल्ड बैंक ने इसको रिलीज किया, और जो मिडिल ईस्ट कंट्रीज में से यूएई टॉप पर रहा। नेक्स्ट देख लेते हैं भाई हम वर्ल्ड बैंक के बारे में कुछ फैक्ट। एस्टेब्लिश हुआ था 1944 में, वॉशिंगटन डीसी में इसके हेडक्वार्टर है यूएसए में। देन अजय पाल सिंह बंगा अभी हाल ही में नॉमिनेट किए जा चुके हैं for the head of the World Bank, क्योंकि जो उनके पहले डेविड मालपास थे उन्होंने क्या किया था, इसको रिजाइन किया था। Then MD and CFO कौन है हमारे? Anshula Kant ji. Then chief economist कौन है? इंदरमित गिल, जो कि इंडियन है दोनों, ये भी इंडियन, ये भी इंडियन, ये क्या हो जाएंगे? इंडियन ओरिजिन। देन अभी हाल ही में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी सिलेक्ट हुए थे फॉर द वर्ल्ड बैंक, कौन है? परमेश्वरम अय्यर, जो पहले क्या हुआ करते थे हमारे CEO of the NITI Aayog. Then इनके द्वारा कुछ इंडेक्स होते हैं, global economic prospect report, world development report, लेकिन जो ease of doing business index है इनके द्वारा अभी हाल ही में इसको बंद कर दिया गया था। तो दोनों पूछ सकते हैं अभी global economic prospect and world development report कौन रिलीज करता है? वर्ल्ड बैंक। और साथ ही में ये रही हमारी ninth women and business and the law report.
नेक्स्ट भाई, अभी हाल ही में शिवात जी क्या है? जे एक startup women youth advantage through the e transaction, जो इसकी फुल फॉर्म है भाई, फुल फॉर्म पूछ सकते हैं। जे गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पर जो हमारे ई ट्रांजेक्शन को लेकर, जो इसको प्रमोट करने को लेकर इसकी कहते हैं जो मेजर सक्सेस इसने दिखाई है, सो दैट्स बाय न्यूज़ में था। ये पहले ही स्टार्ट हो चुका है भाई। सो यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है, startup women and the youth advantage through the e transaction. So इसकी जो सक्सेसफुल के लिए जहाँ पर इन्होंने सेलिब्रेट किया और ये बता रहे हैं ट्रांजेक्शन को लेकर जो हमारे स्टार्टअप्स के लिए, वुमेंस के लिए, यंग पीपल के लिए जो बेनिफिट पहुँचाते हैं, सो ट्रांजेक्शन से जो बेनिफिट मिलता है उसको जहाँ से बढ़ाने के लिए सो इसको स्टार्ट किया गया था, ठीक है जी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं जो हमारे प्रीवियस वीडियो में हमने क्वेश्चन किए थे उनको सभी को रिवाइज कर लेते हैं। BBC life time achievement award 2022 का उनको दिया गया अभी हाल ही में। जो हमारे हॉकी प्लेयर थे, पहले टीम के कैप्टन भी रह चुके थे और द्रोणाचार्य अवार्ड जीतने वाले फर्स्ट वुमेन बने थे प्रीतम शिवाच। देन बीबीसी इंटरनेट जो Indian sport women of the year किनको मिला जी? जो हमारे बीबीसी जो सभी वुमेन्स को ये करते हैं भाई, सभी वुमेन्स को ये ऑनर करते हैं, सो ये सभी उसमें थे। देन यहाँ पर स्पोर्ट वुमेन बने थे हमारे मीराबाई चुनू, जो कि 2021 में भी इनको सेलेक्ट किया गया था, जो कि हमारी रेसलिंग की फील्ड से बिलोंग करते हैं। दी वेल्थ रिपोर्ट 2023 की जो मुंबई उसमें कितने नंबर पर रहा था? थर्टी सेवन्थ नंबर पर रहा था ऑफ दी जो एक्स, उनकी जो कॉस्ट को लेकर, ठीक है जी, लग्जरी एक्सपेंसिव को लेकर। देन अतुकल पोंगला फेस्टिवल कहाँ पर इनाग्रेट हुआ था? इन दी केरला में। अगर देखें पोंगल कहाँ पर होता है? तमिलनाडु में, ठीक है जी। Atacama large millimetre and sub millimetre array radio telescope कहाँ पर इनाग्रेट हुआ था? बी मीन्स कि वहाँ पर है, उसको अपग्रेड करने के लिए भी हाल ही में न्यूज़ में था वो। सो ये कहाँ पर है? In the Chile, in the South America continent में। नेक्स्ट वर्ल्ड आई चिली, ये कहाँ से बिलोंग करती है अभी? फ्रॉम द मिजोरम। इसको मिजी मिजो चिली के नाम से भी जानते हैं। और first Bodoland international knowledge festival कहाँ पर कंडक्ट हुआ था? इन दी असम में। Then national council of education research के द्वारा, एनसीईआरटी के द्वारा किसके साथ में टाई अप किया गया था अभी हाल ही में, जो फेयर प्ले को प्रमोट करने के लिए, किसके साथ? नाडा के साथ। नाडा क्या है? National anti doping agency. Then free index, free index ये क्या है? एक एक्सरसाइज है जो कि मिडन ज्वाइंट एक्सरसाइज है जो कि केरला में कंडक्ट हुई थी 2023 का एडिशन है। सो ये किन के बीच में हुई थी भाई? इंडिया और फ्रांस के बीच में, जो मिलिट्री एक्सरसाइज है भाई, फर्स्ट इसका एडिशन है। देन इंडिया के एट्टी फर्स्ट नंबर के चेस ग्रैंड मास्टर कौन बने थे अभी हाल ही में बताओ? ये बन चुके हैं हमारे सत सियंतन दास, सियंतन दास। नेक्स्ट यहाँ पर वर्ल्ड ओबेसिटी डे हमने फोर्थ मार्च को सेलिब्रेट किया। थीम क्या है इसकी? Changing the perspectives, let's talk about the obesity.
सो, आज की वीडियो यहीं तक कंप्लीट है। वीडियो में कुछ अच्छा लगे तो बता सकते हो, कुछ बुरा लगे वो भी बता सकते हो, कुछ चेंजेस चाहते हो वो भी बता सकते हो। सो भाई प्लीज़ अपना कमेंट, अपना प्रीशियस कमेंट यहाँ पर डालना, क्योंकि आपकी जो मोटिवेशन के साथ जब आप कुछ डालते हो पता चलता है मुझे भी मेरी वीडियो में कुछ बात है, क्या मैं चेंज कर सकता हूँ। देन थोड़ी सी मोटिवेशन इंपॉर्टेंट है किसी भी काम को करने के लिए। ओके, सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Don't forget to subscribe and like our video. Bye bye.